आजना में आपके लिए बहुत हेल्दी रेसिपि लेक्याई हूँ जो आप बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं आप नाच्टेप में बना सकते हो और बनाने का तरीका बहुत सिंपल है और रेसिपि खाने में बहुत जादा टेस्टी है हेलो फ्रेंड मैं वर्शय यहूले म आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ चले फ्रेंड फिर आज की रेसिपि बना शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने धाइसोग्रेम पालक धोकर ले लिया है और पालक को दोने के बाद हमें बारी कट कर लेना है आपको जतना बारी कट करना है उतना यहाँ पर पालक बारिक कट करके ले सकते हो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने किस तरह से यहाँ पालक कट कर लिया है जितना मुझसे बारिक हो रहा था उतना मैंने बारिक यहाँ पे पालक कट कर लिया है पालक कट करने के बाद यहाँ पे ना में थोड़ा सहारा धनिया भी लूगी हारा धन लगभी और धनिया भी फ्रेश फ्रेश लिया है क्योंकि हम जहां पर रहते हैं वहां पर बहुत सारे खेत हैं खेतिवाडी करते हैं लोग तो वहां पर सब्च आज फ़हार है तो हम वह खेती वारे से ही मतलब किसान से ही सीधा खेत से ये पालक धने वग्यरा ले लेते हैं हमारे घर के आसपास बहुत सारी खेती हैं तो आते ही मैंने धूकर रख दिय था धनिया तो आप यहाँ पर मैंने एक मेडम साइस की कटोरी बेसन लिया है उसी कटोरे से एक कटोरी घ्यो काटा लिया है साथ में पाच छे लसन की कलिया उकली में कूट कर ली है साथ में आदा चमत जीरा डाला आदा चमत जलाल मिर्श पाउडर डाला है चुटकी बर हल्दी पाउडर डाली साथ में हमने डाला स्वात की नुसर नमक अब इसमें मसाल साजवाइन डाला है तो अब जो हमने धनिया पत्ति और पालक कट करके रखा था वही धनिया पत्ति और पालक इसमें याड कर लेंगे तो नॉर्मली पालक की सबजी बच्चे खाते हैं नहीं इस तरह से आगर आप उनको पालक खिलाओगे ना तो वह पसंद करके खाएंगे कभी भी पालक ना खाने का भाणा नहीं बनाएंगी कोकि ठनिया पत्ति और पालक डाल दीए उसके बाद मिने यहां पेड़य मेले मैं इसकी घ्लास पानी दाला था और पानी डाल कर हमें इसका एंदम यां मस्त वाला भैकर करना है मस्त वाला मतलब जैसे हम भूसां बनाने पाने आपको जैसे लगेगा वैसे वैसे याड़ करते जाना है और आच्चे जी स्मूद वाला आ पको मिक्स करकर यहाँ पे एक बैटर त्यार कर लेना ही विद्थ है कैं तो देखे किस तरह से यहाँ पर मैंने यह बैटर तयार कर लिया है नॉर्मली जैसे चिला या धोसी के लिए होता है बिलकुल उसी तरह से यहां पर बैटर उन्य भीडोष Halal कर लीजे फिर नमक का आडजस्मेंट कर लीजे तो यहां बैटर तयार हो चुका है तो आप चलते हैं रेसिपी बनाने के प्रोसेस में तो यहां पर मैंने ग्यास की उपर तावा गरम करने के लिए रख दिया था और मैंने लोहे के तवे का इस्तमाल किया है आप चाहो तो बड़े चमस से यहां पर तवे के ऊपर बैटर डाल दीजे थोड़ा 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 ही बैटर डालना है और जो बैटर दालने के बाद अच्छे से तवे के ऊपर यह बैटर हम फाइला कर ले लेंगे जैसे की डोसे का कर लेते हैं बिल्कुल उसी टाइफ का तो यहाँ पर आप देख सकते हो, बढ़िया तरीके से चिला बन चुका है, आप इसको चिला बोल सकते हो, या पालक चिला बोल दीजे, और आपके पास कोई नाम हो, आपकी तरीके से बन कर तायार हो जाता है, और यह गरम गरम नाष्टा खाने में बहुत जादा टेस्टी लगता है, और आपने देखा हिल्दी, तो कितना है, हिल्दी मतलब हमने इसमें जावार काटा डाला है, घेह काटा डाला है, पालक डाला है, तो इससे बढ़िया नाष्टा और क्या हो सकता है, तो यहाँ पर हम सब जिक्या दे और उनको हेल्दी भी खिलाना होता है तो तो उसी चक्कर में आज मैंने पालक लाई थी में रात में तो उनका बहुत फ्रेश पालक था खिट से लेखे आये थे ओ तो मैंने सोचा चलो पालक से कुछ बना ले थे और रेसिपी भी हो जाएगी बच्चों का टि संद आया सबने नाश्टा भी किया और हस्बेन में और बच्चों ने टिफिन में भी ले ले गए तो बहुत आच्छा बना था तो आप भी एक बार जरू ट्राय कर सकते हो एक बार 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 बाना ही लेंगे तो आपको कैसी लगे रेसिपी कमेंट में बताना बिल्कुल न भूले हैं नाश्टा आप स्वास के साथ और दही के साथ यंजा करें यह सिदा ऐसे खाओ तो भी आच्छा लगता है फिर मिलेंगे ऐसे निव रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई